साथियो अगर बीकी दोस्ती तो सबसे पहले खरिदार हम होंगे तुझे खबर भी ना होगी कि तुझे पाकर सबसे अमीर हम होंगे दोस्त जब साथ हो तो जीने का मज़ा अलग है और जब दोस्त साथ ना हो तो मैफिल भी समसान है तो साथियो हमारे भाईया अबूबकर सहाब दस हजार किलोमेटर दूरी तैकर लंदन से आये हमसे मिलने के लिए तो मिलने जुलने का करम में हमारे एरिया में जो भी छोटा मोटा खास करके टूरिसी स्पॉट है वो हम दिखलाने के लिए आ गए चुके हैं पंचत डेम जारखंड का सबसे बड़ा डेम पंचत डेम पंचत डेम पनबीजली योजना और एक बार डेम का दिखलाया जाए चारों तरह पानी ही पानी भरा हुआ है और इस और पानी है उस और अगर दिखलाया जाए तो सिंद्री से पोसाइड से पानी आता है हमारे यहां बारिस के मौसम में और यह पनबीजली योजना है यहां पानी से ही बिजली को तयार किया जाता है जिसे हम दामुदर भेली कारपुरेशन डीबीसी पंचत के नाम से जानते हैं यही है वो पंचत डैम का नजारा तो अबुबकर सहाब आए हुए हमारे दोस्ती नहीं हमारे मुहीम का हिस्सा बन चुके हैं और यह मानो सिवा से जुड़े चुके हैं अभी रास्ता में बातचीत हो रही थी इन्होंने हमें बताया कि सबसे बड़ा अगर धर् जुख होता है कि कुछ पढ़ी रिखे लोग रहे पंचत डैम में सुसाइट भी कर दोते हैं क्यों खुद खुसी कि 2 कि इसी लिए साथियोंगे खुद खुसी ना करें खुद से सुसाइट ना करें यह जीवन बहुत आनमोल हैं इस मित्टी में जर्म लिए हैं ना किसी दि में हम लोग भी दफन हो जाएंगे जब तक जिन्दा है एक दुसरे का सुख और दुख में भागिदारी बनिए और जीवन ब्यातित कीजिए अगर किसी बात से अगर नाराजगी है घर वालों से तो कम से कम खुद खुशी ना करें आत्महत्या ना करें कि आत्महत्या भूल से ना करें हम तो साथियों कभी यह नहीं सोचेंगे कि हम खुद खुशी करें तो हम चाहेंगे हमारे कैमरा में एक बार उदर चला जाए आप एक बार सराइए अधर के यह जो रास्ता है सार इधान अगर जाते हैं उस सीधे शिर्कुंदा शिर्कुंदा कर सीमा है जिनके सीम सहाप मन्य रगवर सरकार जी है इधर अगर दिखलाये जाए तो पुर्लिया की और जिनका सीम सहाप मन्य मंत भी है और इधर दिखलाये जाए यही है फूल बहार जहां पर हमारे देश के पहला परदार मंत्री देश का पहला परदाल मंतरी मानिये पंडित जोहालाल मेहरू ने इस देश इस डैम का उधगाटन किया था और ये पनवीजली योजना है और अभी भी काम चल रही है इसलिए डैम से पानी नहीं छोड़ा जा रहा है एक बार जुम कर गर के ले लिजिए देखिए बहुत सार पकर भीया कुछ देर में खास करके ब्लैक डैमन्ड पकड़ेंगे और फिर ये चले जाएंगे पोलकाता से हिंता खास करके प्लेन का टिकट बना हुआ है दुबई जाएंगे दुबई से सीधे लंदन चले जाएंगे फिर वाट्सअफ के माईधम से मुलाकात होती रहेग मुबारक जी मिलने के लिए आएंगे तो सातियों जिनके अंदर जज़बा है नामुम्किन कुछ भी नहीं इनके इच्छा थी कि हम मिलेंगे बस मिलेंगे तो मिलेंगे दस हजार किलोमीटर दूरी तै करके जहारखंड की इस धर्ती पर यह आए हैं हमारे जैसा एक मामूली सा खास करके सोचल मीडिया पर मैसेज दिने का हम काम करते हैं ऐसा कुछ नहीं है कि हम बहुत बड़े काम करते हैं बस सोचल मैसेज देना है कि हम अगर किसी का अच्छा नहीं कर पा रहे हैं तो कम से कम खराब भी ना करें किसी को एक्ष्य नहीं कर पाते हैं तो खराब भी ना करें यह मेरा मानना है इदि इसी सधहन के साथ जीने का असली मजा है कि आजू बाजू अगल बगल अगर कोई भाई जो आप भी इसे मदद करें यह मदद आपको विचाही तक ले जाएगा बुलंदी तक ले जाएगा तो हमारी मानना है कि मानो सिवा सबसे बड़ा धर्म इस धर्म का आगे कोई बड़ा धर्म नहीं है कि कुछ बोलते चाना सब्सक्राइब आपने ना करते परें तो मुबारेक भाइड गुगल पे आइडिया से पटर मुद्धे अपने टाकाद दीते पर दें साथियो इनी साथ सब्सक्राइब के साथ जय हिन जय भारत और हम गर्ब से कहेंगे बंदे मात्रम